श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा कृष्ण के श्री चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्त श्रोताजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। ग्रंथ श्री Vraj Ke Bhakta से आज हम भगवान श्री हरि के भक्तों में श्री NandKishoreDas Goswami जी प्रभु के भक्ति जीवन चरित्र कथा का श्रवण करने वाले हैं, जो इस ग्रंथ में इस प्रकार से वर्णित है। बंग देश के बांकुड़ा जिला के पूर्णिया पाट के श्री रसिकानंद प्रभु के कनिष्ठ पुत्र श्री NandKishoreDas Goswami श्री श्रीमान नित्यानंद प्रभु की सातवीं पीढ़ी में थे। वे शैशव से ही विषय विरक्त थे। नित्यानंद संतान होने के नाते वैष्णव शिष्टाचार के अनुसार वैष्णव मात्र के पूज्य थे। छोटे बड़े गृहस्थ और त्यागी सब उसी दृष्टि से उनका आदर करते थे। पर यह उनके तृणादपि सुनीचेन भाव के प्रतिकूल था। इसमें उन्हें हार्दिक कष्ट होता था। उनकी प्रबल इच्छा थी भगवत कृपालंब किसी विशिष्ट वैष्णव के अनुगत्य में भजन शिक्षा ग्रहण करने की। यह भी नित्यानंद प्रभु के वंशज होने के कारण उनके लिए संभव नहीं था। जो सभी वैष्णवों के पूज्य थे और स्वयं आचार्य स्वरूप थे, उन्हें कोई वैष्णव अपने अनुगत्य मानकर भजन शिक्षा कैसे देता? इसलिए वे चुपचाप घर छोड़कर वृंदावन चले गए। उस समय गौड़ीय वैष्णव समाज के मुकुटमणि श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद वृंदावन में ही रहते थे। उनसे उन्होंने बिना अपने स्वरूप का परिचय दिए भजन शिक्षा देने और शास्त्र अध्ययन कराने की प्रार्थना की। विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद ने उनकी प्रार्थना स्वीकार की। कुछ दिन वे उनके अनुगत्य में भजन और शास्त्र अध्ययन करते रहे। किसी ने ना जाना कि वे नित्यानंद संतान है, पर उनकी माँ उनके बिना किसी से कहे घर छोड़कर चले जाने के कारण बहुत दुखी थी। उन्होंने उन्हें खोजने के लिए कई वैष्णवों को इधर उधर भेज रखा था। उनमें से एक उन्हें खोजते खोजते वृंदावन में चक्रवर्ती पाद के पास जा पहुंचे। चक्रवर्ती पाद को उन्होंने उनके स्वरूप का परिचय देते हुए उनकी माँ की दारुण व्यथा का वर्णन किया और घर लौटकर उनकी इच्छा अनुसार विवाह करने की आज्ञा देने का अनुरोध किया। चक्रपति पाद परम पूज्य माँ गोस्वामिनी की इच्छा की अवहेलना कैसे करते? उन्होंने नंदकिशोर गोस्वामी से कहा, आपने मुझे अपने शिक्षा गुरु के रूप में अंगीकार किया है, यदि मैं कुछ गुरु दक्षिणा मांगू तो देंगे? क्यों नहीं, आप आज्ञा करें। नंदकिशोर ने तुरंत कहा, मेरी गुरु दक्षिणा रूप में आप अब माँ की आज्ञा अनुसार घर लौट जाएं और विवाह करें। नंदकिशोर जी घर लौट गए, विवाह किया और एक पुत्र को जन्म दिया। उसके पश्चात वे फिर गृह त्याग कर वृंदावन चले गए।
अपने साथ संवत 1715 की बादशाही सनंद के साथ श्री श्री निताय गौरांग विग्रह लेते गए, जिनकी आज भी श्रृंगारवट में विधिवत सेवा पूजा चल रही है। उनका अलौकिक प्रभाव देखकर जोधपुर के तत्कालीन राजा ने उन्हें बहुत सी भू संपत्ति प्रदान की, जिसका उनके वंशज निताई गौरांगी की सेवा में उपयोग कर रहे हैं। श्रीपाद नंद किशोर जी के पास भोंदू नाम का एक ब्रजवासी बालक रहता था, जो उनकी गायों की देखभाल करता था। उसे लोग भोंदू इसलिए कहते थे कि उसे छल कपट और चतुराई छूकर भी नहीं गए थे। उससे यदि उपहास में कोई कुछ झूठ भी कह देता तो वह उसे मान लेता, शंका करना तो उसे आता ही ना था। वह नित्य बाल भोग प्रसाद पाकर श्रीपाद की गाय चराने जमुना पार भांडीरवन में जाया करता। उससे किसी ने कहा था कि भांडीरवन में नंदलाल ग्वाल बाल सहित गाय चराने जाते हैं। वह सोचकर खुश होता कि किसी दिन उनसे भेंट होगी, तब वह उनसे मित्रता कर लेगा और उनके साथ खेला कूदा करेगा। भोले भाले भोंदू के हृदय की भाव तरंग उमड़ उमड़ कर जा टकराई भक्त वत्सल भगवान के मन मंदिर से। उनमें से भी एक अपूर्व आलोड़न की सृष्टि हुई और जाग पड़ी कि एक नई वासना भोंदू के साथ मित्रता कर खेल कूद का आनंद लेने की। तो हो गई एक दिन भेंट दोनों में। भेंट को मित्रता में बदलते देर ना लगी। भोंदू नित्य कुछ खाने पीने की सामग्री अपने साथ ले आता। नंदलाल और उनके साथी ग्वाल बाल उसके साथ खाते पीते खेलते और नाचते कूदते। कई दिन श्रीपाद ने देखा भोंदू को सामान सिर पर ढोकर ले जाते। एक दिन उन्होंने पूछा, भोंदू ये क्या ले जा रहा है? जे दाल बाटी के ताई है श्रीपाद। दाल बाटी किसके लिए? नंदलाल और बिन के साथी ग्वाल बालन के लिए। हम सब मिलके रोज दाल बाटी बनामे हैं। नंदलाल, कौन से नंदलाल रे? बे बांसी बारे जो भांडीर वन में गैया चरामे है। बांसी बारे भांडीर वन में गैया चरामे है। अच्छा बता तो उनका मुखारविंद और वेशभूषा कैसी है? वे बड़े मलूक है, सिर पैर मोर मुकुट धारण करे है, कानन में कुंडल, गले में बनमाला धारण करे है और पीले रंग की ओढ़ना ओढ़े है। सच में बड़े मलूक लगे हैं। श्रीपाद आश्चर्यचकित नेत्रों से भोंदू की ओर देखते रह गए। उन्हें उसकी बात का विश्वास नहीं हो रहा था, पर वे विश्वास किए बिना रह भी नहीं सक रहे थे, क्योंकि वे जानते थे भोंदू झूठ नहीं बोलता। उन्होंने कहा, अच्छा भोंदू, एक दिन नंदलाल और उनके साथियों को यहाँ ले आना, उनसे कहना श्रीपाद के यहाँ अपना दाल बाटी का निमंत्रण है, वे आ जाएंगे ना? ओमेंगे चो नहीं, मैं बिनको ले आऊँगा, भोंदू ने खुश होकर कहा।
उस दिन भांडीरवन जाते समय भोंदू सोच रहा था, आज नंदलाल से श्रीपाद के निमंत्रण की कहूँगा तो वह कितना खुश होगा। पर जब उसने उनसे निमंत्रण की बात कही तो वे बोले, हम काऊ को नौती औते नाय खामे। बोंदू का चेहरा सुस्त पड़ गया। उसने कहा, नाय नंदलाल तो को चलनो परोगे। मैंने श्रीपाद से कह दी है, मैं तो ले जाऊंगो। नाय हम ना जाए, हमको श्रीपाद सो कहा करनो। नंदलाल ने गर्दन हिलाकर मुंह बिचकाते हुए कहा। बोंदू रोष करना नहीं जानता था, पर उस समय उसे रोष आ गया। उसने नंदलाल से कुछ नहीं कहा, पर वह अपनी गौवे को अलग कर कहीं अन्यत्र जाने लगा, जैसे वह नंदलाल से कह रहा हो, तुझे श्रीपाद से कुछ नहीं करना तो मुझे भी तुझसे कुछ नहीं करना, बस हो चुकी तेरी मेरी मैत्री। वह थोड़ी दूर ही जा पाया था कि नंदलाल ने पुकारा, भोंदू, ओ भोंदू, नैक सुन जा। भोंदू क्या अब सुनने वाला था? वो और भी तेजी से गौवों को हाँकने लगा। बोंदू सुनने वाला नहीं था तो भगवान भी उसे छोड़ने वाले कब थे? वे भागे उसके पीछे पीछे। वाह रे व्रज के भगवान, तुम्हें भगवान कहते ही वाणी लजाती है। भगवान जो अनंत कोटि ब्रह्मांड की सृष्टि, स्थिति और प्रलय करता है, ब्रह्मा, विष्णु और महेश जिनके अंश के भी अंश है, वे क्या किसी व्यक्ति के पीछे ऐसे भागते हैं जैसे उनकी उससे कोई अपनी गरज अटकी हो, जैसे उसके रूठ जाने से उनका त्रिलोकी का साम्राज्य छिन जाने वाला हो। पर वे जिसके पीछे भागे वह भागकर जाए कहाँ? नंदलाल जा खड़े हुए भोंदू का रास्ता रोककर उसके सामने और बोले, सुने ना आए। उनका स्वर ऊंचा था पर उसमें विनय का भाव था। बोंदू ने उनके नेत्रों की ओर देखा तो वे सजल थे। उसने कहा, कहाँ कहो? मैं कहूँ मैं श्रीपाद को निमंत्रण अस्वीकार नाय करूँ। मैं तो कहूँ मैं श्रृंगारवट नाय जाऊंगा। तू तो भौरो है, जाए नाय श्रृंगारवट राधा रानी की ठौर है। हुआ दाऊ दादा कैसे जाओगो? मेरे सखा कैसे जाएंगे? श्रीपाद कहू हौ आवनो हौ गो अपने माथे पे सामग्री लेके। वे अपने हाथ से दाल बाटी बनावेंगे तो हम पावेंगे। बोंदू प्रसन्न हो गया। उसने उसी प्रसन्न मुद्रा में श्रीपाद से जाकर सब कुछ निवेदन किया। श्रीपाद दूसरे दिन प्रचुर सामग्री अपने मस्तक पर वहन कर भांडीरवन ले गए। वे रामकृष्ण और ग्वाल बालों के साथ उनका क्रीड़ा विनोद देखकर कृतार्थ हुए। थोड़ी देर में सब कुछ अंतर्हित हो गया। तब वे मूर्छित हो भूमि पर गिर पड़े। उस समय उन्हें आदेश हुआ, अधीर ना हो, घर जाओ और मेरी लीला स्थली का वर्णन करो। इस आदेश का पालन कर श्रीपाद ने श्री वृंदावन लीलामृत और श्री श्री रसिका कलिका नाम के दो ग्रंथों का प्रणयन किया। इस प्रकार से ग्रंथ श्री Vraj Ke Bhakta से आज हमने श्री NandKishoreDas Goswami प्रभु जी के कथा का श्रवण किया। कथा का श्रवण करने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपको धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।